मोटू पतलू की कहानी एक मजेदार और रोमांचक यात्रा हो सकती है। हालांकि बीस हजार शब्दों में विस्तृत कहानी लिखना यहाँ संभव नहीं है, लेकिन मैं आपको एक संक्षिप्त रूपरेखा और मुख्य विचार दे सकता हूँ। मोटू पतलू की कहानी की रूपरेखा। भाग एक, परिचय। स्थान फुरफुरीनगर, एक छोटा सा गांव जहां मोटू और पतलू रहते हैं। मुख्य पात्र मोटू, जो खाने का बहुत शौकीन है, और पतलू, जो चालाक और बुद्धिमान है। भाग दो, समस्या का उद्भव। गांव में एक नया दुश्मन आता है, गुल्लक चोर, जो गांव के सभी लोगों से पैसे चुराने लगता है। मोटू और पतलू को यह पता चलता है और वे उसे रोकने की ठान लेते हैं। भाग तीन, योजना बनाना। पतलू एक योजना बनाता है जिसमें वे गुल्लक चोर को पकड़ने के लिए जाल बिछाते हैं। वे अपने दोस्तों डॉक्टर जटिल और गोलू मोलू की मदद लेते हैं। भाग चार, योजना का कार्यान्वयन। मोटू और पतलू एक फंसाने वाली योजना बनाते हैं जिसमें मोटू चॉकलेट का लालच देकर चोर को ललचाते हैं। चोर उनके जाल में फंस जाता है, लेकिन उसकी चतुराई से वे फिर भी मुश्किल में पड़ जाते हैं। भाग पांच, मुकाबला। मोटू और पतलू चोर का सामना करते हैं और उसकी चालाकियों को समझने की कोशिश करते हैं। कुछ मजेदार घटनाएं होती हैं जिसमें मोटू की भूख और पतलू की बुद्धिमानी का मुकाबला होता है। भाग छह, अंतिम मुकाबला। चोर को पकड़ने के लिए एक बड़ी योजना बनाई जाती है। मोटू और पतलू अपने सभी दोस्तों के साथ मिलकर चोर को न केवल पकड़ते हैं, बल्कि उसे सबक भी सिखाते हैं। भाग सात, समापन। गांव के लोग मोटू और पतलू को उनकी बहादुरी के लिए सराहते हैं। कहानी का नैतिक, दोस्ती, चतुराई और अच्छाई की हमेशा जीत होती है। निष्कर्ष। इस रूपरेखा के आधार पर आप कहानी को विस्तार में लिख सकते हैं। हर भाग में मजेदार घटनाएं, संवाद और पात्रों की विशेषताओं को शामिल करके इसे बीस हजार शब्दों तक बढ़ा सकते हैं। अगर आप किसी विशेष भाग पर और जानकारी चाहते हैं तो बताइए। फुरफुरीनगर, एक संक्षिप्त वर्णन। फुरफुरीनगर एक छोटे, रंगीन गांव की कहानी है जहां हर किसी का जीवन उत्साह और मजेदार घटनाओं से भरा हुआ है। गांव की गलियां संकरी और जीवंत हैं, जिनमें बच्चे खेलते हैं और बूढ़े लोग चाय की दुकान पर बैठकर बातें करते हैं। गांव की विशेषताएं। हरियाली, गांव चारों ओर से हरे भरे खेतों और पेड़ों से घिरा हुआ है, जो प्राकृतिक सुंदरता में योगदान करते हैं। सामुदायिक जीवन, यहाँ लोग एक दूसरे की मदद करते हैं और हर उत्सव को मिलकर मनाते हैं। स्थानीय बाजार, एक छोटा सा बाजार है जहां सभी ग्रामीण अपनी दैनिक जरूरतें खरीदते हैं।
मोटू और पटलू अक्सर यहाँ आकर चाट और मिठाइयों का आनंद लेते हैं। प्रमुख पात्र। मोटू मोटू एक खुशमिजाज और चतुर व्यक्ति है, जो हमेशा खाने के नए नए आइटम्स की खोज में रहता है। उसकी भूख कई बार उसे मज़ेदार मुसीबतों में डाल देती है। पटलू पटलू बुद्धिमान और समझदार है। वह हमेशा मोटू की सहायता करता है और उसकी योजनाओं में उसे सही दिशा में ले जाता है। फुरफुरीनगर की कहानी हमेशा नए रोमांच और मस्ती से भरी रहती है, जहां मोटू और पटलू की दोस्ती और उनकी नासमझी से जुड़ी कई मज़ेदार घटनाएं होती हैं। इस गांव में हर दिन कुछ नया होता है और यही इसे खास बनाता है।